नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि क्या WhatsApp का इस्तेमाल करना सुरक्षित है। और ये बात मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी खुद WhatsApp ने या फिर बहुत सारे आप देखेंगे न्यूज़पेपर में जहाँ पर ये सामने आया है कि WhatsApp हो गया या फेसबुक हो गया, तो वहाँ से काफ़ी सारे लोगों की जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो लीक हुई है। और इसके अलावा Supreme Court ने भी WhatsApp की एक जो अपील थी उसको भी खारिज कर दिया। वो भी देखेंगे कौन सी अपील थी वो जो खारिज की गई है। साथ ही साथ हम जानेंगे कि हमारे देश में एक Right to Privacy चलती है, उसका अब WhatsApp से क्या लेना देना है। इन तमाम चीज़ों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अभी हाल ही में Competition Commission of India ने 2021 की एक पॉलिसी थी, जो इसकी WhatsApp की Privacy Policy थी, तो Competition Commission of India जो थी, इस जो Privacy Policy थी WhatsApp की, उसकी जांच करना चाहती है। अब जांच करना चाहती है, इस जांच को रोकने के लिए WhatsApp ने Supreme Court में अपनी अपील दी कि भाई आप जो ये जो जांच कर रहा है Competition Commission of India, आप इसको एक काम करिए ना, इसको आप मना कर दीजिए कि ये जांच ना कर पाए। Supreme Court ने कहा कि भाई साहब हमें हमारा काम करने दीजिए और आप अपना काम करिए। तो Supreme Court ने जो ये अपील आई थी उसको खारिज कर दिया, बोले तो इसको हटा दिया, कैंसिल कर दिया Supreme Court ने। और आप यहाँ पर देखेंगे ना, ये देखिए कितने सारे न्यूज़पेपर हैं जहाँ पर ये लिखा है, देखिए one million Facebook user who installed password stealing apps, मतलब कितने सारी इंफॉर्मेशन या फिर कितने सारे न्यूज़पेपर है जिन्होंने इस चीज़ को कवर किया है कि जो मेटा का जो इंफॉर्मेशन है, जो लोगों की इंफॉर्मेशन है वो लीक हुई है। और खुद जो फेसबुक है या फिर कहीं की जो मेटा है, उन्होंने कहा है कि वो इंस्टाग्राम के लिए, फेसबुक के लिए, WhatsApp के लिए कुछ एक ऐसे फीचर्स लेकर आएंगे जिनको और ज़्यादा उन्हें प्रोटेक्शन दी जाएगी, लेकिन वो पेड होंगे। तो यहाँ पर ये बात भी बोली गई। अब आगे चलते हुए इन्होंने जो WhatsApp, उन्होंने कहा, देखिए WhatsApp और मेटा दोनों एक ही कंपनी तो है, WhatsApp मेटा ने दोनों ने ये तर्क दिया कि जो एंटी ट्रस्ट वॉचडॉग है, यानी कि जो commission Competition Commission of India है, वो निजता नीति की जांच नहीं कर सकता, जो यानी कि इनकी जो Privacy Policy है उसकी जांच नहीं कर सकता। अब क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि ये जो डेटा संरक्षण विधेयक अभी तक मतलब इसको एक तरीके से रखा गया, रिवाइज करने के लिए रखा गया, अभी आप इसको आने दीजिए ना तब करिए। तो Supreme Court ने कहा कि भाई साहब देखो, हमें समझाओ मत आप, हमें हमारा काम करने दो। CCI यानी Competition Commission of India जो है उसके पास इतनी पावर है, वो एक इंडिपेंडेंट अथॉरिटी है, जो भी कोई मामला ऐसा आएगा मार्केट के अंदर जो उसके competition commission competition act of 2002 का उल्लंघन करता होगा, तो ये CCI की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि उस मामले को वो अपनी नज़र में ले और उसके ऊपर वो जांच करे। तो आप हमें मत सिखाइए कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो ये जो Privacy Policy है इसकी जो जांच करना चाहता है CCI, तो इसमें ऐसा है क्या, पहले तो ये जान लेते हैं। तो अब बात करें कि जो WhatsApp की जो Privacy Policy है वो क्या है। देखिए, WhatsApp ने अभी कुछ टाइम पहले 2021 में आपने देखा भी होगा कि आपके पास या फिर कहीं कि WhatsApp ने एक मैसेज सर्कुलेट किया था कि हम जो है आपकी इंफॉर्मेशन लेंगे और ये जो इंफॉर्मेशन है हम फेसबुक के साथ भी शेयर करेंगे, ये बात बोली गई थी। तो ये क्या कर रहे हैं, जो WhatsApp है वो ऑटोमेटिकली, देखिए आपसे बिना पूछे ऑटोमेटिकली, यहाँ पर ध्यान रखना ऑटोमेटिकली, मैनुअल होता तो अलग बात होती, आप चाहते ठीक है भाई हमें ये ऑप्शन दिया गया है कि हम नहीं चाहते कि हमारी इंफॉर्मेशन किसी दूसरी या तीसरी पार्टी के साथ हम शेयर करें, तो यहाँ पर तो इन्होंने वो ऑप्शन ही नहीं दिया। इन्होंने कहा कि WhatsApp जो है वो ऑटोमेटिकली आपकी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेगा, उन, उस इंफॉर्मेशन में कुछ भी हो सकता है, आपके मोबाइल नंबर है ऑब्वियसली वो होगा, यूजर एक्टिविटी आप क्या कर रहे हैं वो एक्टिविटी हो सकती है, बेसिक इंफॉर्मेशन हो सकती है, और ये जो कलेक्ट करेगा वो शेयर करेगा, किसके साथ शेयर करेगा भाई साहब, फेसबुक के साथ शेयर करेगा। आप बोलोगे कि भाई हमने तो WhatsApp इंस्टॉल कर रखा है, हम तो आपकी प्राइवेसी जो पॉलिसी होती थी कि WhatsApp इनक्रिप्टेड है, ये किसी के साथ प्राइवेसी में मतलब कि किसी के साथ प्राइवेसी बहुत प्रायोरिटी पे रखता है प्राइवेसी, और आज आप बोल रहे हो कि आप हमारी इंफॉर्मेशन फेसबुक के साथ शेयर कर रहे हो। यानी कि ये WhatsApp है ये Privacy Policy को, प्राइवेसी इसकी जो पॉलिसी है जहां पर ये इंफॉर्मेशन लेगा, लोगों की पर्सनल इंफॉर्मेशन लेगा और उसको फेसबुक के साथ शेयर करेगा। और फेसबुक के साथ शेयर क्यों करेगा? देखिए फेसबुक में आप जानते हो कि वहां पर कितना बड़ा एक मार्केटिंग हब है वो एक तरीके का, तो वहां पर वो कॉमर्शियल यूज कर पाएगा इस चीज को, यानी कि पैसा कमाएगा। तो यहाँ पर फेसबुक एक तरीके से डेटा का ओनर हो गया। भाई आज तुम डेटा के ओनर कैसे बन सकते हो? तुम तो एक प्लेटफॉर्म हो, इंटरमीडिएरी एक प्लेटफॉर्म हो जहां पर लोगों को, लोग आते हैं और अपनी राय रखते हैं। तुम कौन होते हो उनके डेटा का, मतलब उनके मालिक बनने वाले? तो ये मतलब हो गया इस Privacy Policy का। अब ये जो पॉलिसी है जो ये WhatsApp लेके आया था, इन्होंने क्या किया भाई, इस पॉलिसी में जो भी लोग थे जो WhatsApp यूज कर रहे थे उनसे तो ये चॉइस ही छीन ली गई कि आप शेयर करना चाहते हो कि नहीं करना चाहते हो। फेसबुक ने साफ बोल दिया कि आप अगर शेयर करना चाहते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करना चाहते तो आप हमारे प्लेटफॉर्म से ही चले जाइए, यानी कि WhatsApp ही इन, इंस्टॉल अनइंस्टॉल कर दीजिए। ये बात खुद इन्होंने बोली थी। अब इसके अलावा जो WhatsApp की जो Privacy Policy है, हमारे देश में एक कमेटी बनी थी, श्री कृष्णन कमेटी। उस कमेटी के द्वारा एक रिपोर्ट पेश की गई थी। उस रिपोर्ट के बिल्कुल जस्ट अपोजिट है जो Privacy Policy है WhatsApp की। इस रिपोर्ट में क्या था भाई, इस रिपोर्ट में बोला गया था कि जो डेटा है उसका लोकलाइजेशन किया जाए। लोकलाइजेशन बोले तो आप जो भी डेटा भारत के लोग जो आपकी ऐप यूज़ कर रहे हैं, उस ऐप में आपको जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन मिल रही है लोगों की, तो आप किसी दूसरे देश में जाकर उसको स्टोर मत करिए। आप जिस देश में हो उसी देश में, यानी भारत में तो भारत में ही आप उसके, आप ऐसा चीज़ का मतलब वहाँ पर लोगों के डेटा को प्रोटेक्शन करने के लिए उपकरण लगाइए, ये बात बोली गई। तो आप तो क्या कर रहे हो, आप तो डेटा ले रहे हो और बाहर भेज रहे हो दूसरे देश में। तो एक तरीके से ये जो कमेटी थी, इसकी जो रिपोर्ट थी, उस रिपोर्ट के जस्ट अपोजिट ये WhatsApp की नीति निकलती है। अब क्या है डेटा प्रोटेक्शन बिल? देखिए, डेटा प्रोटेक्शन बिल जो है इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इन इलेक्ट्रॉनिक क्या ministry of electronic and information technology के द्वारा 11 दिसंबर 2019 को इसको लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया गया था। अब ये क्या कर रही है, ये जो इसको एक तरीके से प्राइवेसी बिल के नाम से भी जाना जाता है, इस पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल को। तो इसमें क्या होता है कि जो ये प्रोटेक्ट करेगा इंडिविजुअल के राइट्स को, मतलब कि जो भी इंसान किसी भी ऐप को चला रहा है जहां पर उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, उस पर्सनल इंफॉर्मेशन को प्रोटेक्ट करने का काम करेगी ये प्राइवेसी बिल। तो ये काम था इसका। जहां पर एक पर एक इन, एक व्यक्ति जिसकी आइडेंटिफाई हो पा रही है कि कौन है, उस प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने का काम कर रही थी ये प्राइवेसी बिल। लेकिन काफ़ी सारी जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं उन्होंने काफ़ी सारी चिंताएं इस बिल को लेकर जताई, तो वहां पर गवर्नमेंट ने इस बिल को विड्रॉ कर लिया, यानी वापस ले लिया। ये तो था हमारे सामने पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल। फिर इसके अलावा हमारे सामने आता है राइट टू प्राइवेसी। ये देखिए, राइट टू प्राइवेसी आपने सुना होगा 2017 में के एस पुट्टास्वामी केस। एक्चुअल में 1948 से ही हमारे देश में राइट टू प्राइवेसी को लेकर बातें जो है वो स्टार्ट हो गई थी कि क्या निजता के अधिकार को भी क्या फंडामेंटल अधिकार बना देना चाहिए वहां पर। तो ये ऐसा नहीं है कि 2017 में ही एकदम से सब चीजें हो गई थी, 1948 से ये सब चीजें चल रही थी। तो क्या हुआ आमतौर पर देखिए, एक तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन, परिभाषा, राइट टू राइट टू प्राइवेसी, काफी सारे लोग इसको समझ लेते हैं कि किसी को अकेला छोड़ दो भाई, वो होती है, यानी right to be left alone. Actual में इसका मीनिंग ये नहीं होता कि भाई अकेला छोड़ दिए जाने का अधिकार होता है राइट टू प्राइवेसी, एक्चुअल नहीं हो, ये नहीं होता। Supreme Court ने 2017 में जो K S Puttaswamy versus Union of India जो केस हुआ था, वहां पर एक लैंडमार्क अपना डिसीजन दिया था, जहां पर उन्होंने जो राइट टू प्राइवेसी इसके महत्व को समझाया था, इसकी डेफिनेशन भी दी थी। तो सर्वोच्च न्यायालय के अकॉर्डिंग बात करें तो उन्होंने कहा था निजता का जो अधिकार है एक मौलिक और अविच्छेद्य, यानी कि ये यहाँ पर इंग्लिश में लिखा हुआ था, मैं उसको पढ़ लेता हूँ, इसकी Hindi मुझे नहीं आती। इनएलियनेबल, इनएलियनेबल एक राइट है, मतलब इसके तहत व्यक्ति से जुड़ी सभी सूचनाओं के साथ उसके द्वारा लिए गए निर्णय भी इसके अंदर शामिल होंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है राइट टू प्राइवेसी। अभी आपने देखा होगा एक अबॉर्शन को लेकर हमारे देश में एक बिल पास हुआ था जिसमें जो अनमैरिड वुमेन थी उनको अबॉर्शन कराने का 24 हफ्तों तक वो अपना अबॉर्शन, अबॉर्शन करवा सकती हैं। वो राइट टू प्राइवेसी के अंदर ही सब चीज़ें दी गई थी कि भाई वो तो उसका निर्णय हुआ था ना, वो उसकी चॉइस हुई, उसको क्या करना है क्या नहीं करना, वो सारी चीज़ें वहाँ पर आती हैं। तो ये सब चीज़ें थी। और अब इस राइट टू प्राइवेसी को क्या अलग आर्टिकल में डाला गया? देखिए कोई अलग से नया बनाया गया, देखिए नया नहीं बनाया गया, इसको आर्टिकल 21 में ही रखा गया है, जहां पर जो किस में आता है, संविधान के भाग 3 में आता है, जहां पर गारंटीकृत स्वतंत्रता के हिस्से के रूप में इसको संरक्षित किया गया है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और राइट टू प्राइवेसी जो है वो आर्टिकल 21 में आता है, और राइट टू आर्टिकल 21 को हम जानते हैं राइट टू लाइफ और एंड पर्सनल लिबर्टी के तौर पर हम इसको जानते हैं। क्लियर? अब क्या ये राइट टू प्राइवेसी है, क्या एब्सोल्यूट है? एब्सोल्यूट क्या मतलब कोई भी इसको उल्लंघन नहीं कर सकता या फिर हर मतलब हर किसी को इसको मानना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। हमारे देश में आप अगर आप संविधान पढ़े हैं तो आपको पता होगा कि कोई भी आर्टिकल एब्सोल्यूट नहीं है, सिवाय कुछ एक आर्टिकल छोड़कर। आपको पता है तो वो कमेंट सेक्शन में लिख देना, वो मैं जवाब नहीं दूंगा, लेकिन अगली वीडियो में अगर आपका जवाब आता है इस वीडियो के अंदर तो अगली वीडियो में आपको उसको क्लियरिफाई कर दूंगा, कुछ चीज़ें छोड़ देनी चाहिए। तो हर आर्टिकल जो है या फिर आपका फंडामेंटल राइट है वो एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट मतलब कि कोई भी उसका उल्लंघन नहीं कर सकता, इसके विरुद्ध तो कोई जा ही नहीं सकता, ऐसा नहीं हो सकता। भाई जरूरत पड़ने पे तो आपसे होता है ना कि हमारे देश के अंदर ये अधिकार है हमें कि कोई भी हमसे ज़बरदस्ती श्रम यानी मजदूरी या फिर कोई भी काम नहीं करवा सकता, लेकिन आने वाले टाइम में मे भी हमारे देश में लड़ाई छिड़ जाए तो और हमें ज़बरदस्ती जाकर बॉर्डर पर हमारे देश की सुरक्षा करनी पड़े, वो कर सकता है। और सरकार को ये पावर है, ये पावर कौन देता है? खुद कॉन्स्टिट्यूशन ये देता है। ऐसे ही हमारे देश में जो ये राइट टू प्राइवेसी है ये पूर्ण रूप से नहीं है, इसके पास सारी ताकत नहीं है, इसके भी ऊपर भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, मतलब इसको भी हटाया जा सकता है। कब कब हटाया जा सकता है? यहाँ पर लिखा गया है कि इसको हटाने के लिए कुछ चीजें होंगी, तीन शर्तों के ऊपर इसको हटा सकते हैं। पहली ये कि देखिए ऐसी राजकीय कार्रवाई के लिए एक विधायी जनादेश होना चाहिए, मतलब कि आप एक लॉ लेकर आइए इसके लिए, उस लॉ के तहत ही आप इसको हटा पाएंगे। दूसरी चीज, एक इसे एक वैध राजकीय उद्देश्य का पालन करना होना चाहिए, यानी कि लेजिटिमेट स्टेट पर्पस पे हो ये चीज, मतलब कि इंटरनल सिक्योरिटी, एक्सटर्नल सिक्योरिटी, इन सब चीज़ों के अंदर ये चीज़ें आ रही हो कि भाई किसी पर्सन की हमें उसकी प्राइवेसी के अंदर दखल देनी ही पड़ेगी क्योंकि वो भारत की सुरक्षा की बात है, भारत के पड़ोसी देशों की सुरक्षा की बात है, तो वहाँ पर हमें वो चीज़ें करनी पड़ेंगी, तो वो सब चीज़ें हो सकती हैं।
तीसरा ये कि उसे यथोचित यानी कि प्रोपोर्शनेट होना जरूरी होगा। प्रोपोर्शनेट का मतलब कि आप अगर किसी की प्राइवेसी के अंदर दखल दे रहे हो तो उसकी एक लिमिटेशन हो वहां पर। ऐसा नहीं हो कि आपने छोटी सी बात के ऊपर उसकी प्राइवेसी का उल्लंघन कर दिया, आपने उसकी प्राइवेसी का ही हनन कर डाला, वो सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। वो प्रोपोर्शनेट होनी चाहिए, कुछ लिमिट तक उन चीज़ों का होना चाहिए। आपको क्राइटेरिया वहां पर होता है कि हाँ आप यहाँ तक इस प्राइवेसी में जाएंगे और वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये सब चीज़ें होनी चाहिए, तब जाके जो है इसके ऊपर आप वर्क कर सकते हो, राइट टू प्राइवेसी को प्रतिबंधित कर सकते हो। तो उम्मीद होगा कि आप लोगों के राइट टू प्राइवेसी जो है वो समझ में आई होगी। तो गवर्नमेंट ने प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के लिए अब तक क्या-क्या चीज़ें की हैं उसको हम जान लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। ये श्री कृष्ण कमेटी जो मैंने आप लोगों को अभी बताई, 2018 में इसने अपनी रिपोर्ट पेश की थी। कौन थे? सरकार ने न्यायमूर्ति जस्टिस B N Srikrishna की अध्यक्षता में, ध्यान रखना किनका नाम लिया जा रहा है यहाँ पर, डेटा संरक्षण पर विशेषज्ञों की एक समिति नियुक्त की थी जिसने जुलाई 2018 में अपनी रिपोर्ट पेश की थी। फिर हमारे देश में Information Technology Act 2002 आया था, जिसमें क्या था कि जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर सिस्टम हो गए, उनमें जो डेटा स्टोर होता है, अगर उनका गलत उपयोग ना, उन जो डेटा स्टोर होता है उनका गलत उपयोग ना कर लिया जाए, उसको रोकने के लिए ये सब चीज़ें लाई गई थी। फिर हमारे सामने आता है ये CCI. CCI बोले तो Competition Commission of India. ये क्या है इसके बारे में हम जान लेते हैं। इसकी स्थापना हुई थी मार्च 2009 में। इसके लिए एक एक्ट आया था, ऑब्वियसली उस एक्ट का नाम था Competition एक्ट 2002, जिसके तहत कि भाई कैसे इस CCI का मतलब एडमिनिस्ट्रेशन किया जाएगा, इम्प्लीमेंटेशन होगा, इन्फोर्समेंट मतलब कैसे इसका काम होगा, क्या क्या इसकी वर्किंग वो मतलब वर्किंग प्रोफाइल होगी, कैसे ये काम किया जाएगा इसके द्वारा, ये सब चीज़ें जो है यहाँ पर बनाई गई थी। और इसका जो है मेन जो स्टार्टिंग में प्राइमरली पर्पस जो थ्री इशू थे एंटी कंपटीशन प्रैक्टिस जो मार्केट में हो रहे थे, इसके तीन मुद्दों पे इसमें फोकस किया गया था कि एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट था, एब्यूज ऑफ डोमिनेंस था, कॉम्बिनेशन था। इसको मैं आप लोगों को ऐसे समझाता हूँ। CCI का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? एलिमिनेट करना। एलिमिनेट किस चीज़ को करना? जो भी गलत चीज़ें हो रही हो कंपटीशन के अंदर। कैसे गलत चीज़ें हो रही हो? जैसे आपने सुना हो जियो, जियो जब आया था तो इसने हर किसी को नेट फ्री दिया था। तो वहां पर बहुत सारी कंपनीज जो थी वो Competition Commission of India के पास गई थी कि देखिए ये कंपटीशन को खराब कर रहे हैं अपनी मार्केट बनाने के लिए। तो वहां पर जियो ने फिर तीन महीने के लिए कर दिया था कि तीन महीने तक मिलेगा। स्टार्टिंग में लिमिट तो अनलिमिटेड थी कि कितना भी आप नेट कर लीजिए, फिर उस लिमिट को घटाया गया था, चार जीबी दी गई थी दिन की, आपको इतनी हाई स्पीड मिलेगी, ये सब चीज़ें गई गई थी, इसको बाद में नहीं बढ़ाने दिया गया। तो ये सब सारी जो टैक्टिक्स थी जियो के द्वारा अपने आप को ऊपर लाने के लिए की गई थी। आपको याद हो तो उस वक्त तो हमारे देश में डिजिटल बूम हो गया था। तो ये सब चीज़ें थी। तो इस चीज़ को रोकने का काम कौन करता है? Competition Commission of India करता है। साथ ही साथ ये क्या काम करेगी, जो प्रतिस्पर्धा यानी जो कंपटीशन है उसको बढ़ावा देना और उसको बनाए रखेगी, साथ ही साथ जो कंज्यूमर्स हैं उनके इंटरेस्ट की रक्षा करना और भारत के बाजारों में जो व्यापार की स्वतंत्रता यानी मार्केट आप सबके लिए ओपन है, ये सुनिश्चित करेगा Competition Commission of India. इसके अलावा जो मजबूत प्रतिस्पर्धी माहौल को स्थापित करना यानी और इसको ज़्यादा कॉम्पिटिटिव और ज़्यादा बनाना, कैसे बनाएंगे ये, जो कंज्यूमर्स हैं, जो इंडस्ट्रीज़ हैं, जो गवर्नमेंट है और इंटरनेशनल जो इंटरनेशनल जो हो गए हमारे सामने जुरिस्डिक्शंस हैं, उन सबको एक साथ लाकर उनके साथ काम करके ये सारी चीज़ें की जाएंगी। तो उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा। अच्छा, ये तो रह गया लास्ट कंपोजिशन, यानी ये किस किस का बना होता है। देखिए एक कंपोजिशन, दो, दो कमीशन, इसके अंदर एक कमीशन होता है, ये जो कमीशन है वो बना हुआ होता है वन चेयरपर्सन और सिक्स मेंबर्स होते हैं इसके अंदर जो अपॉइंट किए जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। जो कमीशन है यानी कि जो ये कमीशन है CCI, वो क्वाशी जुडिशियल है। क्वाशी जुडिशियल बोले तो क्वाशी का मतलब अर्ध यानी आधा, इसके पास आधी पावर है। जुडिशियल, जुडिशियल आपने देखा हो, जुडिशरी की जो पावर है वो इसके पास हाफ आ जाती है, यानी अपने निर्णय ये दे सकता है। जो इसका चेयरमैन हो गया और इसके जो अल, जो अदर मेंबर हो गए shall be whole time member, इसके क्या है पूर्णकालिक सदस्य इसके होंगे। क्लियर। फिर से मैं आप लोगों को बता देता हूँ, पीडीएफ जो है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो वहाँ से आपको इसकी वीडियो मिल, पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ कि जो आपका आज का जो टॉपिक था Competition Commission of India, ये सही यही नाम था CCI, ये क्या होता है, और साथ ही साथ आपको पता चला होगा कि जो Privacy Policy है फेसबुक की, वो उसके ऊपर क्यों छानबीन की जानी चाहिए, उससे रिलेटेड क्या-क्या इशू हमारे सामने आए थे, ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी। तो समझ में आई तो मुझे कैसे समझा सकते हैं ये सब चीज़ें। बेशक लाइक करके चाहे वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, और आपके डाउट हैं तो वो कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, तो वहाँ पर लिखकर आप अपनी चीज़ों को बता सकते हैं कि आपको क्या समझ नहीं आया। उम्मीद करता हूँ कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.